Hello guys, welcome back to my channel kitchen Gunjan की। और आज मैं बनाने वाली हूँ बोंडा, या फिर इनको आप ब्रेड रोल भी बोल सकते हो। और ये बहुत आसानी से बन जाते हैं, आप ज़रूर से इनको ट्राई कर सकते हो। बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं होते ये, ऑयली ऑयल में डीप फ्राई होते हैं, लेकिन ये लगते नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा हम ऑयल इसमें ले रहे हैं। तो आप इनको ज़रूर से ट्राई कर सकते हो। अब इनको बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे लिए हैं आलू, बॉयल पटेटोज़ ले लिए हैं मैंने, साथ में ली है थोड़ी सी मटर, एक प्याज चॉप कर लिया है, हरी मिर्चें ले ली हैं दो से तीन, ब्राउन ब्रेड का यूज़ कर रही हूँ मैं इसमें, आप कोई सी भी ब्रेड ले सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले हम कुकिंग ऑयल को ऐड कर देंगे टू टेबल स्पून मैंने कढ़ाई में डाल दिया है स्टफिंग बनाने के लिए। साथ ही में मैं जीरा डाल दूँगी इसमें। अब इसमें डाल देंगे प्याज और इसको हल्का सा सॉफ्ट होने देंगे। उसके बाद हम इसमें मटर डाल देंगे। मटर भी थोड़ी सी हमें सॉफ्ट करनी है, इसलिए मैंने इसको पहले डाला। अच्छे से कुक होने के बाद में थोड़ी हम दो से तीन इसमें हरी मिर्चें डाल देंगे। आप मिर्चें अपने हिसाब से डाल सकते हो। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच, इसमें डाला मैंने धनिया, और थोड़ा दरदरा सा होना चाहिए धनिया। थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड कर देंगे, आप अपने हिसाब से मिर्चें ऐड कर सकते हो, हरी और लाल। और मिर्च डालने के बाद हमें बहुत जल्दी ही इसमें आलू मैश करके डाल देने हैं, वरना तो हरी मिर्च जो हमने लाल मिर्च डाली है वो सारी की सारी थोड़ी ओवर कुक हो जाएगी तो अच्छी नहीं लगेगी। अब इसमें आलूओं को अच्छे से हमें कुक कर लेना है, यानी कि थोड़े मोटे मोटे आलू हैं, ये अच्छे से हमें फोड़ लेने हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले हमें नहीं डालने हैं। अब यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी वन टेबल स्पून नमक और साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें चाट मसाला। आप यहाँ पे आमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हो, इन दोनों में से कुछ भी होना चाहिए। और इस तरह से हम आलूओं को अच्छी तरह से मैश कर देंगे। इस तरह की स्टफिंग बनके तैयार हो जाएगी। बहुत ज़्यादा मसाले इसमें नहीं डालने हैं। अब डाल दूँगी मैं एक चम्मच इसमें हरा धनिया, या फिर अपने हिसाब से आप डाल सकते हो। मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। हमें इसको कंटिन्यूसली चलाना है और आप देख सकते हो आलू इसमें कितने अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो इस तरह की हमें स्टफिंग बना लेनी है। गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब इसको निकाल लेंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे।
जितनी भी हम बॉयल पोटैटोज़ की चीज़ बनाते हैं, वो हमें जब हमें बनानी हो तभी हमें बॉईल करने चाहिए पोटैटो। तो उससे क्या होता है कि वो सॉफ्ट से बने रहते हैं। अगर हम फ्रिज में स्टोर करते हैं वो थोड़े से टाइट से हो जाते हैं, तो उससे इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है। अब यहाँ पे मैंने ब्राउन ब्रेड ले ली है, इसकी साइड्स कट कर देंगे इस तरह से। और ये भी हमें फेंकनी नहीं है, इसका भी आप यूज़ कर सकते हो। इस तरह से हमने कर ली है। अब इनकी हम स्टफिंग की बॉल बना लेंगे एक एक इस तरह से। ये देख सकते हो आप, बहुत आसानी से बन जाएंगी और कोई ऑयल वगैरह लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने बॉल्स बना ली हैं। अब हमें बिल्कुल साफ़ पानी लेना है, वही जो हम पीते हैं वैसा वाला पानी लेना है और ठंडा ही होना चाहिए पानी, कोई गर्म नहीं। बस एक बार ब्रेड को अच्छे से डिप कर लेना है और तुरंत ही हमें उसको निकाल लेना है और इस तरह से इसको अच्छी तरह से दबा लेना है। फटनी नहीं चाहिए, ब्रेड टूटनी नहीं चाहिए और अच्छे से ये एक ही ब्रेड में इस जो हमने बॉल को रखा है इस तरह से हम इसको एक जैसे लड्डू की फॉर्म में बनता है राउंड शेप में, उसी तरह से हम इसको भी बना देंगे। मैंने सबकी एजेस नहीं निकाली थी, साइड्स नहीं निकाले थे मैंने सभी ब्रेड्स के। आप भी इसी तरह से बना सकते हो और इसी तरह से सारी की सारी हम ब्रेड्स को इस तरह से करेंगे और बना लेंगे ब्रेड रोल। और बहुत आसानी से बहुत जल्दी बन जाते हैं ये। बस हमें बहुत जितनी हमें जल्दी से हमने ब्रेड डाली है उतनी ही जल्दी हमें इसको निकाल लेना है। तुरंत के तुरंत ही हमें ब्रेड को निकाल लेना है पानी से, वरना तो ये बहुत ज़्यादा गल जाएगी और इस तरह के नहीं बनेंगे। तो आप देख सकते हो कितने बढ़िया से ये बन के तैयार हो गए हैं। तो बस इसी तरह से हम सारे बना लेंगे। ये देख सकते हो आप, कहीं से फटेंगे नहीं, स्टफिंग बिल्कुल नहीं निकलेगी। कोई भी ऑयल लेंगे और उसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेज़ गर्म में ही आपको ये डालना है। अगर आप ठंडे ऑयल में डाल दोगे तो ये सारे के सारे फट जाएंगे और अच्छे से कुक नहीं होंगे, पूरी कढ़ाई में फैल जाएंगे। तो आप इनको थोड़ा थोड़ा करके डालिए और तेज़ गर्म में डालिए ताकि अपनी पकड़ को अच्छे से मजबूत मतलब बना लें और फटे नहीं। बस फिर आप इस फ्लेम को मीडियम कर सकते हो। अच्छे से इनको क्रिस्पी होने तक कुक करेंगे। तो ये हो गए हैं बिल्कुल गोल्डन ब्राउन, एकदम क्रिस्पी, बहुत अच्छा लगता है इनका टेस्ट। तो ये मैं निकाल लूँगी अब। ये देख सकते हो आप कितने बढ़िया बनके तैयार हुए हैं। मैं आपको चेक भी करा दूँ ये कितने क्रिस्पी हैं, ये देख सकते हो आप।
और हम कट भी करके देख लेते हैं इसकी स्टफिंग कितने अच्छे से हुई है। ये देख सकते हो, बहुत बढ़िया से बन के तैयार हो गए हैं। कर लेते हैं इनकी प्लेटिंग। तो आप भी इनको ज़रूर से ट्राई कर सकते हो, आपको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। मैंने सबकी साइड्स नहीं निकाले थे, आप भी कुछ इस तरह से बना सकते हो इनको। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।